अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। model makeup ये जो है आप वैसे तो अक्सर हमारे यहाँ जो ट्रेंड है वो पार्टीज़ में भी हेवी लुक का ही ट्रेंड है। तो हमारे यहाँ लोग जो है giliter eyes को पसंद करते हैं, कॉर्नर्स को पसंद करते हैं। तो आज जो मैं आपके साथ मेकअप लेकर आई हूँ ये आइज़ भी आप वैसे तो हम ब्राइडल पे बनाते हैं, लेकिन अक्सर जो है हमारे पास पार्टी मेकअप के या model makeup के वो आते हैं तो कहते हैं नहीं हमें ऐसे ही आइज़ बनाएँ। तो आप उनको ये आइज़ बना सकते हो अगर वो आपसे इस चीज़ की फरमाइश करें कि हमें यही आइज़ चाहिए। तो यहाँ जो है मैंने अपना मेकअप स्टार्ट कर दिया है, आपको आईब्रोज़ बना लिए हैं मैंने डार्क ब्राउन कलर से, उसके बाद आई बेस यूज़ कर लिया है, फिर उसके बाद मैंने यूज़ किया है पिंक कलर का light pink colour crease line पे आउटर कॉर्नर के साथ ब्लेंडिंग करते हुए। फिर मैंने लिया है dark pink colour. Dark pink colour को जो है आपको लाइट पिंक कलर के साथ मिला के क्रीज लाइन और आउटर कॉर्नर पे ब्लेंडिंग करनी है बहुत अच्छे से। फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा जो कॉर्नर है, आपका जो आउटर कॉर्नर है, आपको वहाँ पे थोड़ा सा शेड डार्क करना है, ठीक है। आपकी मर्ज़ी, आप ब्लैक के साथ करें, ब्राउन के साथ करें, बट आउटर कॉर्नर को आप थोड़ा सा क्रीज लाइन से डार्क रखें। अब जो आपने आई बेस में यूज़ किया है वही आपको आई बॉल पे भी यूज़ करना है और आपको जो है आज आपको आर्ट्स में लाके नहीं रोका है। आज देख लें आप लोग, जिन्होंने मेरी पिछली क्लासेस ली होंगी उनको पता होगा कि ये आई बॉल पहले तो आर्च में लाके रोक देते हैं, फिर उसके आगे कॉर्नर्स बनाते हैं। लेकिन आज थोड़ा सा मैंने इसको डिफरेंट सा लुक दिया है। आज मैंने जो है इसके आईब्रो के एंड से थोड़ा सा आड़ी लाइन जो है कहते हैं ना वो बनाई है मैंने, ठीक है। थोड़ा सा कॉर्नर्स जो है मैंने वो अपना छोटा किया है, ठीक है। आउटर कॉर्नर को मैंने थोड़ा छोटा बनाया है और जो लिड है हमारा, जो आई बॉल है, उसे मैंने बड़ा बनाया है। अब यहाँ मैंने पहले सिल्वर शेड लगाया, उसके ऊपर ग्लू लगाया, उसके बाद मैं ये ग्लिटर लगा रही हूँ, ठीक है। आपको पता है लूज़ ग्लिटर के लिए जो है ग्लिटर ग्लू लाजमी लगाते हैं ताकि आपका जो ग्लिटर है वो बार बार उतरे नहीं, गिरे नहीं, ठीक है। आपको ये जब आप ग्लू लगाते हैं तो उसके बाद जब आप ग्लिटर लगाएं तो हमेशा इसे प्रेस करें, रगड़ के नहीं लगाएं, इसे हमेशा प्रेस करके लगाएं। इसके बाद मेरा कस्टमाइज़ बेस जो मैंने ख़ुद बनाया है, आपको बनाना सिखाया भी है अपने चैनल पे। जिन्होंने क्लासेस नहीं ली है पिछली, वो जाके मेरे चैनल पे पिछली क्लासेस ले लें। हर चीज़ आपको डिटेल में मिलेगी। फ़र्स्ट सेकंड क्लास से स्टार्ट करें तो उसमें हर चीज़ मेकअप के बारे में आपको बताई गई है। आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशंस मिलेगी मेरी वीडियोस पे। तो जिन्होंने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर लें।
उम्मीद करती हूँ आपको बहुत अच्छा लगेगा आज का मेकअप भी और आपको मेरा सिखाने का तरीका भी। हर चीज़ मैं आपको डिटेल में बता देती हूँ। अगर आपको किसी चीज़ में कोई कन्फ्यूज़न हो, कुछ समझ नहीं आए, किसी चीज़ का पूछना हो तो आप लोग बिल्कुल मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको बिल्कुल रिप्लाई करूँगी। और उसके अलावा ये कि जो है आप लोग अभी इंशाल्लाह आगे हम बहुत सारी क्लासेस करेंगे, तो जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।